जय भीम साथियों। साथियों, आज की क्लास में हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यानी कि बाबा साहब से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करेंगे, जो आपके आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डॉक्टर अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? आंसर हो जाएगा 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में बाबा साहब का जन्म हुआ था। बाबा साहब का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो मध्य प्रदेश के इंदौर के महू छावनी में बाबा साहब का जन्म हुआ था। बाबा साहब के पिता का क्या नाम था? तो रामजी मोलाजी सकपाल था बाबा साहब के पिता का नाम। नेक्स्ट है, डॉक्टर अंबेडकर की माता का नाम क्या था? तो भीमाबाई डॉक्टर अंबेडकर की माता का नाम था। डॉक्टर अंबेडकर के पिता का क्या करते थे? तो डॉक्टर अंबेडकर बाबा साहब के पिता सेना में सूबेदार थे। बाबा साहब की माता का देहांत कब हुआ था? तो अठारह सौ छियानवे में बाबा साहब की माता का देहांत हुआ था। डॉक्टर अंबेडकर की माता के देहांत के वक्त उनकी आयु क्या थी? तो पाँच वर्ष थी। डॉक्टर अंबेडकर किस जाति से थे? तो महार जाति से थे। महार जाति को कैसा माना जाता था? तो अछूत या निम्न वर्ग माना जाता था। नेक्स्ट है, डॉक्टर अंबेडकर को स्कूल में कहाँ बिठाया जाता था? तो क्लास के बाहर डॉक्टर अंबेडकर यानी कि बाबा साहब को बिठाया जाता था। बाबा साहब को स्कूल में पानी कैसे पिलाया जाता था? तो ऊंची जाति का व्यक्ति ऊंचाई से पानी उनके हाथों पर डालता था। बाबा साहब का विवाह कब और किससे हुआ? तो उन्नीस सौ छह में रमाबाई से बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का विवाह हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा साहब ने मैट्रिक परीक्षा कब पास की? तो उन्नीस सौ सात में बाबा साहब ने मैट्रिक परीक्षा पास की थी। डॉक्टर अंबेडकर के बंबई विश्वविद्यालय में प्रवेश लेने से क्या हुआ? तो भारत में कॉलेज में प्रवेश लेने वाले अस्पृश्य बन गए। गायकवाड़ के महाराज ने डॉक्टर अंबेडकर को पढ़ने कहाँ भेजा था? तो कोलंबिया विश्वविद्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैरिस्टर के अध्ययन के लिए बाबा साहब कहाँ और कब गए? आंसर हो जाएगा ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ सत्रह को लंदन में गए थे। बड़ौदा के महाराजा ने डॉक्टर अंबेडकर को अपने यहाँ किस पद पर रखा था? आंसर हो जाएगा सैन्य सचिव पद पर रखा था। बाबा साहब ने सैन्य सचिव पद को क्यों छोड़ा था? तो छुआछूत के कारण छोड़ दिया था।
बड़ौदा रियासत में बाबा साहब कहाँ ठहरे थे? तो पारसी सराय में ठहरे थे। डॉक्टर अंबेडकर ने क्या संकल्प लिया था? तो जब तक इस अछूत समाज की कठिनाइयों को समाप्त नहीं कर दूं तब तक चैन से नहीं बैठूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर ने कौन सी पत्रिका निकाली थी? तो मूक नायक पत्रिका बाबा साहब ने निकाली थी। बाबा साहब वकील कब बने? तो 1923 में बाबा साहब वकील बने थे। डॉक्टर अंबेडकर ने वकालत कहाँ शुरू की थी? तो मुंबई के हाई कोर्ट से बाबा साहब ने वकालत शुरू की थी। नेक्स्ट है, अंबेडकर ने अपने अनुयायियों को क्या संदेश दिया था? तो उन्होंने कहा था कि शिक्षित बनो, संघर्ष करो और संगठित रहो। नेक्स्ट है, बाबा साहब ने बहिष्कृत भारत का प्रकाशन कब आरंभ किया था? तो 3 अप्रैल 1927 को किया था। बाबा साहब लॉ कॉलेज के प्रोफेसर कब बने थे? तो 1928 में बाबा साहब लॉ कॉलेज के प्रोफेसर बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा साहब मुंबई में साइमन कमीशन के सदस्य कब बने थे? तो 1928 में बाबा साहब मुंबई में साइमन कमीशन के सदस्य बने थे। बाबा साहब द्वारा विधानसभा में महार वेतन बिल कब पेश हुआ? तो 14 मार्च 1929 को हुआ था। कालाराम मंदिर में अछूतों के प्रवेश के लिए आंदोलन कब किया? तो 3 मार्च 1930 को कालाराम मंदिर में अछूतों के लिए प्रवेश के लिए आंदोलन किया था। नेक्स्ट है, पूना पैक्ट किसके किस किस के बीच हुआ था? तो डॉक्टर अंबेडकर और महात्मा गांधी जी के बीच पूना पैक्ट हुआ था। महात्मा गांधी के जीवन की भीख मांगने बाबा साहब के पास कौन आया था? तो कस्तूरबा गांधी आए थे। डॉक्टर अंबेडकर को गोलमेज कॉन्फ्रेंस का निमंत्रण कब मिला? तो 6 अगस्त 1930 को डॉक्टर अंबेडकर को गोलमेज कॉन्फ्रेंस का निमंत्रण मिला था। नेक्स्ट है, डॉक्टर अंबेडकर ने पूना समझौता कब किया? तो 1932 में किया था। अंबेडकर को सरकारी लॉ कॉलेज का प्रधानाचार्य नियुक्त किया गया तो 13 अक्टूबर 1935 को बाबा साहब को सरकारी लॉ कॉलेज का प्रधानाचार्य नियुक्त किया गया। मुझे पढ़े लिखे लोगों ने धोखा दिया, ये शब्द बाबा साहब ने कहाँ कहे? तो आगरा में 18 मार्च 1956 को कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा साहब के लिए पीए कौन थे? तो बाबा साहब के पीए नानक चंद रत्तू थे। बाबा साहब ने अपने अनुयायियों से क्या कहा था? तो इसे करवा को मैं बड़ी मुश्किल से यहाँ तक लाया हूँ, इसे आगे नहीं ले जा सकते तो पीछे मत जाने देना, बाबा साहेब ने अपने अनुयायियों से कहा था। देश के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर बाबा साहब देश के पहले कानून मंत्री थे।
नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत के लिए स्वतंत्र भारत के नए संविधान की रचना किसने की थी? तो डॉक्टर अंबेडकर ने स्वतंत्र भारत के नए संविधान की रचना की थी। अंबेडकर, डॉक्टर अंबेडकर ने भारतीय संविधान कितने समय में लिखा? तो दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन में लिखा था। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने बौद्ध धर्म कब और कहाँ अपनाया था? तो चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को दीक्षा भूमि नागपुर में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यानी कि बाबा साहब ने बौद्ध धर्म को अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने बौद्ध धर्म कितने लोगों के साथ अपनाया था? आंसर हो जाएगा लगभग दस लाख लोगों के साथ डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने बाबा साहब ने बौद्ध धर्म अपनाया था। राजा बनने के लिए रानी के पेट की जरूरत नहीं, तुम्हारे वोट की जरूरत है, ये शब्द किसके हैं? तो बाबा साहब के हैं, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा लिखित महान पुस्तक का क्या नाम है? आंसर हो जाएगा the Buddha and his Dhamma. ये बी डॉक्टर बाबा साहब के द्वारा लिखित महान पुस्तक है। बाबा साहब को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो बाबा साहब को भारत रत्न से सम्मानित किया गया। कब मिला था? उन्नीस सौ नब्बे में। बाबा साहब ने किस राजनीतिक पार्टी का गठन किया था? तो रिपब्लिकन पार्टी का बाबा साहब ने गठन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा साहब ने कितनी प्रतिज्ञाएं की? तो आंसर हो जाएगा बाईस प्रतिज्ञाएं बाबा साहब के द्वारा की गई थी। संविधान निर्माता किसे माना जाता है? तो बाबा साहब को, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को संविधान निर्माता माना जाता है। बाबा साहब ने किस राजनीतिक पार्टी का गठन किया था? तो Republican Party of India Baba Saheb ने गठन किया था। लास्ट क्वेश्चन है, बाबा साहब का महापरिनिर्वाण कब हुआ था? तो 6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को बाबा साहब का महापरिनिर्वाण हुआ था। ओके साथियों, यहाँ पर आपकी क्लास समाप्त होती है। ऐसे ही क्लास को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। थैंक यू वीडियो पूरा देखने के लिए।